माँ का सहारा दिल छू लेने वाली बात। मम्मी, आप यहाँ क्यों बैठी हैं ऐसे? क्या आपके लिए मैं चाय बना लाऊं? नहीं सुधा, बस ऐसे ही नींद नहीं आ रही थी, ऐसे ही बैठी हूँ। मम्मी, तबीयत तो ठीक है ना? आप दिखाइए हाथ दीजिए। यह कहते हुए बदन को हाथ लगाया। हाथ हाथ में लेते हुए फिर सुधा बोली, अरे रहन दे बहू, मैं ठीक हूँ। बेकार की चिंता करती हो तुम। अब मैं बुढ़िया हो गई हूँ, उम्र हो रही है मेरी, कुछ न कुछ तो लगा ही रहेगा। खैर छोड़ इसे, जा बिटिया जा, मोहन जग गया होगा, तुम्हें उसके पास जाना चाहिए। सुधा कुछ परेशान सी होकर पति मोहन के पास पहुँच गई। सुनिए मोहन जी। हाँ क्या है सुधा? हाँ उठता हूँ अभी थोड़ी देर में। आप यहाँ सो रहे हो बेफिक्र से, वहाँ माँ? हाँ माँ को क्या हुआ? हाँ क्या हुआ माँ को? माँ को क्या हुआ? मोहन जी, पिछले कुछ दिनों से देख रही हूँ, वो ना तो ठीक से खाती है ना ठीक से सोती है, अभी भी बालकनी में बैठी है गुमसुम सी। मुझे उसकी चिंता हो रही है पापा के अचानक चले जाने से। शायद वह टेंशन में है, सोचती है। सुधा, पापा को अचानक चले जाने से हम लोग को बहुत क्षति पहुंचानी चाहती है। पापा एक हमारे लिए छाया थे ना, जो अब तक अपने अनुभवों से बचाते आए। वो हम लोग का एक छाया थे, एक पेड़। यह कहकर सुसकने लगे वो। मोहन जी, जो चला गया वह वापस नहीं आता है लौट के, मगर जो है उसकी हिफाजत करो। उसे खोने का बहुत डर लग रहा है, उसे खोना नहीं चाहते। मोहन जी, माँ का ये अकेलापन देखकर, अकेला रहना, नींद ना लेना, अच्छे से खाना नहीं खाना, उनके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं है। ठीक कहती हूँ सुधा, तो मैं आज बल्कि अभी उनको डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। मोहन जी, उनका इलाज डॉक्टर के पास नहीं होगा, बल्कि हमारे पास होगा। क्या मतलब? हाँ, हमारे पास। मोहन जी, बचपन में जब हम आप डर जाते थे ना, और अकेलापन से जब घबराते थे, तो क्या किया करते थे? माँ के पास। ओह, समझ आया, अब से माँ के पास उनके कमरे में ही रहेंगे। और आराध्या, अब हम माँ के पास ही आसपास रहेंगे। उनसे जो बचपन में वो हमसे कहा करती थी, उनसे उनकी बातें करेंगे और उनको याद दिलाएंगे बचपन की बातें। हमें आप कैसे बुलाती थी, कैसे रुलाती थी, कैसे हमें कहानियाँ सुनाती थी, बचपन की वो नादानियाँ उनको याद दिलाएंगे। सुधा, आज रात से मैं माँ के पास ही सोऊंगा। हम्म, यही अच्छा होगा। रात को माँ के कमरे में। कौन कौन है? कौन कौन है? माँ, मैं मोहन।
माँ, मैं मोहन हूँ। मोहन, तू यहाँ कैसे आया? काफ़ी रात हो गई है बेटा, जा सो जा। तू रात को सोया नहीं है, जा बेटा सो जा। तुझे यहाँ कुछ काम था? हाँ माँ, मैं आपके पास ही सोऊँगा। क्या? मगर बहू और आराध्या? बेटा, तुम्हें उनके पास होना चाहिए, जाओ। क्या सुधा से झगड़ा करके आया है तू? देखो, बड़ी प्यारी बच्ची है ना, उससे झगड़ा मत किया कर तू। अगर झगड़ा भी किया करे ना तो मना लिया कर। नहीं माँ, ऐसा कुछ नहीं हुआ। सुधा सचमुच बहुत अच्छी है माँ। माँ याद है जब आप बचपन में जब मैं डर जाता था तब मैं आपके पास आकर सोता था ना? हाँ याद है, क्योंकि तू वक्त उस वक्त बहुत छोटा था, बच्चा था, कमजोर था, डरता था, घबराता था, इसलिए तू मेरे पास आकर लिपट जाता था। माँ, जैसे हम बचपन में आकर आप आपके पास लिपट जाते थे ना, जैसे हम बचपन में कमजोर होकर घबरा कर डर जाते थे, अपने माँ के आंचल में बेखौफ होकर सो जाते थे, वैसे ही जब आप बुजुर्ग होते हो, अकेले में घबराते हो, घबराहट महसूस करते हो, जब आप घबराहट महसूस करने लगे हो तो क्या उन बच्चों का नहीं बनता फर्ज कि आपको सहारा दें? बच्चे आपके जवान हो गए हैं माँ, बुजुर्गों का सहारा बनना चाहिए उन बच्चों को। बच्चे जवान हो गए हैं आपके, अब बुजुर्गों का सहारा नहीं बनेंगे तो क्या? बुजुर्गों का सहारा बनना चाहिए। माँ, मुझे पता है आप पापा के अचानक चले जाने से आप अकेलापन महसूस करती है ना। माँ, आप अकेली नहीं है, आपका मजबूत कंधा जो है ना आपके साथ है और आपके पास भी, और आपके पास आपका बेटा है माँ। माँ एक बार फिर से अपने माँ के बचपन की तरह माँ के पल्लू से लिपट गया। दोनों की आंखें नमी हो गई, आंखें आंसू से भीग गई, दोनों की आंखें भीगी हुई थी। कुछ देर में बेखौफ बेखबर माँ को सचमुच बहुत अच्छी नींद आ गई और माँ अच्छी नींद में सो गई। दोस्तों, हमें बड़े बुजुर्गों का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। जैसे माँ बचपन में दस बच्चों को पाल लेती है, वैसे हमें भी अपने माँ बाप का सेवा करना चाहिए। इस कहानी से क्या सीख मिली है कमेंट में ज़रूर बोलिएगा। लाइक सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।